हाई तो आज की वीडियो में बताने वाला हो कि आपको क्वानिस्ट्वा कोलेज में कैसे अपना रजिस्ट्रेशन करवाना है आपका टाइम टेबल एक्सेस करने के लिए और आपके क्लासिस को रजिस्ट्रेट करने के लिए मैं आपको सारे स्टेप one by one बताऊंगा अगर तो रजिस्ट्रेशन के लिए टोटल आपको फोर स्टेप कंपलेट करने पड़ते हैं तो ही आपके क्लासिस रजिस्ट्र होते हैं और तो ही आपको अपना टाइम टेबल मिलता है तो इस इसका आपको ध्यानक नहीं है यहाँ पे आप देख सकते हो the following step are required to be registered and to access your time table तो सब से पहला step है हमारा provide proof of visa approval on your admission portal तो यह admission portal की link है तो मैंने उस पर पूरा वीडियो बनाया है कि कैसे आपको सारे visa की information फील करने है कौन से कौन से document आपको upload करने है अगर आपने वो नहीं दिखा है तो मैंने उसकी link i button पर दे दिये तो आप वहाँ पे जाके check कर लेना आपको सार answer your semester tuition payment has been received by the college and is available in your student portal account if required pay any outstanding tuition fees online तो अगर आपकी कोई भी fees pay करना बाकी है तो आपको वो कर लेना है तो उससे check करने के लिए आपको सबसे पहले कौन स्टोगा के student portal पर login हो जाना है तो जब आप login हो गे तो आपको सामने कुछ ऐसा interface आएगा तो यहाँ पे आपको financial में जाना है तो जब आप financial में जाओगे तो आपके सामने कुछ ऐसा दिखेगा तो यहाँ पे आपको program fees payment पर simply click कर लेना है तो जब आप click करोगे तो आपके सामने कुछ ऐसा interface आएगा currently no outstanding fees means कि मैंने पूरी one year की fees pay कर लिए अभी मुझ आपके second step complete होगा तो अब हम जाते third step के उपर हमारा third step है confirm your invoice तो उसे करने के लिए आपको simply student order पर login हो जाना है तो मैं login हो गया हूँ तो यहाँ पर आपको financial का option दीख रहा होगा तो वहाँ पर आपको simply click कर लेना है तो जब आप click करोगे तो आपके सामने कुछ ऐसा interface आएगा तो यहाँ पर आपको my invoice पर simply click कर लेना है आपका invoice confirm करने के लिए तो यहाँ पर आप देख सकते हो winter और spring का आपका session दीख रहा होगा तो मैंने winter 2023 का invoice already confirm कर रहा है तो आपको कैसे करना है वो मैं आपको भी बता दाओं तो सबसे पहले आपको my invoice पे जाना view invoice पे उसके बाद य नीचे आपको सारी facility दिख रही होगी तो यह सारी facility अगर आप वो चाते हो तो आपको accepted रखना है अगर आप नहीं चाते हो तो आपको simply decline पर click कर लेना है तो जब आप वो कर लेते हो तो मैंने simply सारी facilities को accepted कर रखा है वो करने के बाद आपको simply यहाँ पर confirm and save पर click कर लेना है इ अब हम last step पर आ चुके हैं तो हमारा last step है कि update your current address in your student portal अगर आप currently in Canada में हो तो आपको Canada के address enter कर लेना है अगर आप वहाँ पर नहीं हो तो आप अभी जहाँ पर भी रह रहे हो वही का address ही आपको save कर लेना है तो उसे करने के लिए आपको सबसे पहले student portal पर login होना पड़ेगा त उसके बाद यहाँ पर my addresses करके आपको option दीख रहा होगा तो वहाँ पर आपको simply click कर लेना है तो जब आप click करोगे तो आपके सामने कुछ ऐसा interface आ जाएगा contact information करके तो यहाँ पर आपको सबसे पहले home address अब जहाँ पर भी रह रहे हो वही address आपको यहाँ पर enter कर लेना है उस उसके बाद आता है phone number तो phone number में कई सारी लोगों को दिक्कते आ रही है और वो दिक्कत आ रहे है कि वो लोग यहाँ पर number 10 digit का number save नहीं कर पा रहे हो तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा यहाँ पर country code को आपको 911 करके यहाँ पर डाल देना है उसके बाद आता है area code तो आपके mobile number पे जो 10 digit आती है उसमें से पहले 3 digit आपको area code में डालना है बाकी के 7 digit आपको number में डाल देने तो ही आपका address या phone number आपका save होगा तो इस इसको आपको ध्यान रखना है कि पहले 3 नम्मर आपको एरिया कोड में डालने है बाकी के 7 डिजिट आपको नम्मर में एंटर करने है उसके बाद आता है आपका email address तो email address आपको यहाँ पे डाल देना है उसके बाद आता है आपका emergency contact तो आपको अपना father, mother या sister की details यहा यहाँ पे डाल सकते हो emergency contact में उसके लास्ट आता है आपका social insurance नम्मर scene information तो वह अगर Canada में हो तो ही आपके पास होगा अगर आपके Canada में नहीं हो तो आपको यहाँ पे simply I don't have scene पर simply click कर लेना है यहाँ पे आपको save पर simply click कर लेना है तो जब आप click करो गए तो आपको ऐसा अप्लोड हो चुका है और एक बात कि आपको अपना one card photo भी upload कर लेना है वह भी मैं आपको दिखा देता हूँ one card photo upload तो जब आप अपना photo upload कर देते हो तो आपके सामने कुछ ऐसा interface दीख रहा होगा तो यहाँ पे आपका one card status दीख रहा होगा photo approved कब upload किया कब approved हुआ यह सारी चीज़े आपको दीख रही होगी तो आपको upload करने के बाद एक दू दिन में आपका photo approved हो जाता है तो ऐसे ही पूर इस process आपको कर लेनी है तो ऐसा ही आपको सारे step complete करके आपका registration करना पड़ता है अगर आपको इस video related कोई भी डाउट हो या कोई भी query हो तो आप मुझे instagram पे DM या comment box में comment कर सकते हो मैं आपके सारी query को solve कर दूँगा अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो please subscribe कर दे आपको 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 पर ले शापको आपको है आपको आपको यार compared double that